जय हिंद, जय शिक्षक। Welcome back to my channel. साथियों, आज इस वीडियो में हम निष्ठा ट्रेनिंग के मॉड्यूल तीन, जिसका नाम है विद्यालय में स्वास्थ्य और कल्याण, के बारे में चर्चा करेंगे। इस मॉड्यूल में हम सीखेंगे कि हम विभिन्न तौर तरीके अपनाकर विद्यालय में स्वास्थ्य और कल्याण की अवधारणा को कैसे स्थापित कर पाएँगे। ये मॉड्यूल हमें शारीरिक विकास, शारीरिक योग्यता और इसके घटकों को सामने रखने में सहायक होगा और शारीरिक योग्यता के विकास में मदद करने वाली गतिविधियों के प्रकार भी इस मॉड्यूल में बताए जाएँगे। इसमें योग के बारे में भी बताया जाएगा। योग न केवल शारीरिक बल्कि भावनात्मक और क्रियात्मक विकास के लिए और समग्र स्वास्थ्य के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसे भी इस मॉड्यूल में शामिल किया गया है। स्वस्थ भोजन की आदतें और स्वच्छता जैसे महत्वपूर्ण कारकों को बच्चों के स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले भी मॉड्यूल में शामिल किए गए हैं। भावनात्मक कल्याण, आत्म जागरूकता, सामाजिक जागरूकता, हिंसा और दुर्व्यवहार और शारीरिक तथा मानसिक आघात से संबंधित गतिविधियाँ भी इस मॉड्यूल का हिस्सा है। और ये पूरा मॉड्यूल जेंडर भेदभाव से मुक्त है। अब साथियों, यदि हम बात करें, यदि हम समग्र स्वास्थ्य की बात करें तो समग्र स्वास्थ्य में केवल शारीरिक स्वास्थ्य ही नहीं बल्कि सामाजिक और मानसिक स्वास्थ्य भी शामिल होता है। यदि व्यक्ति शारीरिक रूप से, सामाजिक रूप से और मानसिक रूप से स्वस्थ है तभी उसको पूर्ण रूप से स्वस्थ माना जाएगा। शारीरिक स्वास्थ्य जो है ये हमारे शरीर से संबंधित है, जबकि सामाजिक स्वास्थ्य पर्यावरण के साथ और दूसरों के साथ तालमेल करने से संबंधित है। भावनात्मक रूप से व्यक्ति को तभी स्वस्थ माना जा सकता है जब वह अपनी भावनाओं को सफलतापूर्वक व्यक्त करने में सक्षम हो और इसके साथ ही मानसिक स्वास्थ्य भी बहुत आवश्यक है समग्र स्वास्थ्य के लिए। मानसिक स्वास्थ्य कल्याण की वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति अपनी क्षमताओं का एहसास करता है और जीवन के सामान्य तनाव का सामना कर सकता है और लाभदायक रूप से काम करता है तथा अपने समुदाय में योगदान करने में सक्षम है। तो आइए अब इस मॉड्यूल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देख लेते हैं जो परीक्षा में आ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस मॉड्यूल का पहला प्रश्न है कि स्वास्थ्य एवं कल्याण मॉड्यूल का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका उत्तर है उत्तम स्वास्थ्य और कल्याण, शारीरिक विकास, स्वच्छता और स्वस्थ आहार, पाठ्यक्रमों में सीखने के प्रतिफल को कैसे प्राप्त करें, इंटरनेट और विभिन्न गैजेट से सुरक्षा कैसे हो। यानी कि इस मॉड्यूल को पढ़ने के बाद हमारे जो उद्देश्य हैं, जैसे कि बच्चों के बीच स्वस्थ मनोभाव और व्यवहार को विकसित करने के लिए अपनाई जाने वाली शैक्षिक प्रक्रियाओं के बारे में हम समझेंगे। उन्नत सीखने के प्रतिफल हासिल करने के लिए स्वास्थ्य और कल्याण से संबंधित जीवन कौशल विकसित कर पाएँगे। विद्यालय में बच्चों के लिए स्वस्थ वातावरण के महत्व को समझेंगे। स्वास्थ्य और कल्याण की अवधारणा को समझने में सहायता मिलेगी। तो ये इस मॉड्यूल का मुख्य उद्देश्य है।
प्रश्न दो है, बच्चों के स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं? तो पहला कारक है मानसिक, दूसरा है भावनात्मक, तीसरा है सामाजिक विचार और चौथा है व्यवहार तथा आहार। प्रश्न तीन है, व्यक्ति, किसी व्यक्ति का शारीरिक, मानसिक एवं भावनात्मक विकास कैसे संभव हो पाता है? तो यह सिर्फ और सिर्फ योग और व्यायाम से संभव हो पाता है किसी भी व्यक्ति का शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक विकास। प्रश्न चार है, हम किस प्रकार अपने दैनिक जीवन में स्वस्थ रह सकते हैं? तो इसका उत्तर है, नियमित रूप से योग और व्यायाम करके अपने आहार में स्वस्थ और बैलेंस डाइट हम शामिल करें, यानी कि स्वस्थ आहार और विचार के द्वारा। तीसरा है खेलकूद के द्वारा, फिर है स्वच्छता और तनाव रहित जीवन। स्वच्छता का महत्व तो इस समय बहुत बढ़ गया है, जब से कोरोना ने हमारे यहाँ संक्रमण फैलाना शुरू किया है। स्वच्छता के प्रति छोटे से छोटे बच्चा भी जागरूक हो गया है। प्रश्न पाँच, योग करने से पूर्व हमें कौन-कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए? तो इसका उत्तर है कि योग आ, कोशिश करें कि प्रातःकाल में ही अभ्यास करें, खाली पेट अभ्यास ना करें, अपनी क्षमता अनुसार ही योग करें, जितनी आपकी कैपेसिटी हो उतना ही योग करें, बीमार होने पर योग ना करें। इन बातों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। प्रश्न छः है, भावना शब्द का उत-, भावना शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है? तो इसका उत्तर है, भावना शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द मूवर से हुई है, जिसका अर्थ होता है आगे बढ़ना या मार्गदर्शन करना। प्रश्न सात है, तनाव किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका उत्तर है, तनाव को किसी भी शारीरिक, रासायनिक या भावनात्मक कारक के रूप में समझा जा सकता है जो कि शारीरिक व मानसिक बेचैनी उत्पन्न करें। तनाव दो प्रकार के होते हैं, सकारात्मक तनाव और नकारात्मक तनाव। प्रश्न आठ है, तनाव को किस प्रकार दूर किया जा सकता है? तो इसका उत्तर है संगीत सुनकर। जी हाँ, संगीत सुनकर तनाव को काफ़ी हद तक दूर किया जा सकता है। योग और व्यायाम करके, रचनात्मक कार्य करके और अच्छे कार्यक्रम देखकर। प्रश्न नौ है, संतुलित आहार क्या है? तो संतुलित आहार से तात्पर्य है जिसमें प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स, जल आदि पोषक तत्व बिल्कुल संतुलित मात्रा में हो तो उसे हम संतुलित आहार कहते हैं। एक संतुलित आहार की तालिका बनानी हो तो उसमें ऊर्जा देने वाले, शारीरिक विकास करने वाले और संरक्षण देने वाले भोज्य पदार्थ को शामिल करना बहुत आवश्यक है। तो ऊर्जा देने वाले जैसे वसा में तेलयुक्त भोजन और अनाज और चावल और रोटी ये कार्बोहाइड्रेट हो जाते हैं। तो दो ही टाइप के ऊर्जा देने वाले होते हैं, वसा और कार्बोहाइड्रेट। शारीरिक विकास के लिए प्रोटीन बहुत आवश्यक है, ये दूध, दाल और मांसाहारी भोजन से प्राप्त हो जाता है। संरक्षण देने वाले भोज्य पदार्थ यानी जिनसे हमें विटामिन्स प्राप्त होते हैं वो है फल और सब्जी।
प्रश्न ग्यारह है, स्कूलों में किन किन क्षेत्रों में सुरक्षा व निर्भयता की जानकारी देना उचित है? तो इसका उत्तर है, स्कूलों में बच्चों को सड़क सुरक्षा, यौन उत्पीड़न, हिंसा, आपदा प्रबंधन, जीवों से सुरक्षा, इंटरनेट व सोशल मीडिया के उपयोग में सुरक्षा बरतने की जानकारी देना सही होगा। प्रश्न बारह है, हिंसा के अंतर्गत कौन कौन सी बातें आती हैं? तो हिंसा के अंतर्गत सबसे पहली बात है बच्चों को डांटना, दूसरा है आत्मसम्मान के खिलाफ बोलना, तीसरा है पूर्व ग्रह की बातों से जोड़कर बच्चों को बातें सुनाना और चौथा है अपमान करना। ये सब हिंसा के अंतर्गत आता है। प्रश्न तेरह है, इंटरनेट के गलत उपयोग करने से क्या हो सकता है? तो इसका उत्तर है, इंटरनेट का गलत उपयोग करते, करने से हमारी व्यक्तिगत जानकारियाँ साझा हो जाती हैं, जिससे पैसों की हेरा फेरी हो सकती है। लुभावने विज्ञापनों से खराब वस्तुओं को खरीद कर हम नुकसान में जा सकते हैं। इंटरनेट के ज़्यादा उपयोग से समय, स्वास्थ्य और पैसों की बर्बादी होती है और मानसिक तनाव भी बढ़ता है। प्रश्न चौदह है, आसान क्या है? सॉरी, आसन क्या है? तो उत्तर है, आसन का शाब्दिक अर्थ होता है संस्कृत शब्दकोश के अनुसार आसनम, जिसका अर्थ होता है बैठना। सुखपूर्वक स्थिरता से बैठने को आसन कहते हैं। प्रश्न पंद्रह है, कसरत, व्यायाम और आसन में क्या अंतर है? तो इसका उत्तर है, कसरत से शरीर का विकास होता है और आसन का मतलब है आराम से बैठना, तो आसन का अभ्यास धीरे धीरे किया जाता है और आसन से मानसिक विकास होता है। प्रश्न सोलह है, भारत की कुल जनसंख्या में से कितने प्रतिशत आबादी बच्चों की है? तो भारत की कुल जनसंख्या का उनतालीस प्रतिशत बच्चों का है, जिसमें से सैंतालीस करोड़ बच्चे अठारह वर्ष से कम के हैं। प्रश्न सत्रह है, शारीरिक स्वास्थ्य के पांच घटक कौन कौन से हैं? तो इसका उत्तर है शक्ति, गति, धैर्य, लचीलापन और चपलता। इसके पश्चात मैं इसके आपको ऑब्जेक्टिव्स भी कराऊंगी, तो मेरे चैनल पर बने रहिएगा। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching.